हेलो दोस्तों, मैं Rakesh Choudhary आपका मैथमेटिक्स टीचर welcome करता हूं Digital tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं RS Aggarwal हमारी इंग्लिश वाली बुक के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर है Surds and Indices, जिसका पार्ट देख रहे हैं हम पार्ट नंबर नाइन। स्टार्ट करते हैं पार्ट नंबर नाइन, जो कि स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन नंबर वन जीरो फाइव से। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर वन जीरो फाइव देखिए। If two power two x minus one plus four power x is equals to two power x minus one by two plus two power x plus one by two. तो देख लेते हैं इसको कैसे होगा। देखिएगा, two power two x minus one है तो क्यों ना इसे हम टू पावर माइनस वन ऐसे भी लिख सकते हैं, प्लस फोर पावर ये x है तो फोर को मैं टू पावर टू लिख सकता हूँ और x already लगा हुआ है, बराबर। यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ two power x multiply two power minus one by two, इसको मैं लिख सकता हूँ two power x multiply two power one by, कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन लेके देखते हैं। इन दोनों में two power two x common आ रहा है, अंदर रह गया टू पावर माइनस वन और ये प्लस का वन। यहाँ पर टू पावर एक्स कॉमन आ रहा है, अंदर रह गया two power minus one by two और ये टू पावर वन बाई, ठीक है। चलिए अब इसको देखते हैं। तो टू पावर टू एक्स तो बाहर ही है, टू पावर माइनस वन है तो वन बाई टू हो गया और ये प्लस वन, ठीक है। इधर मैं देखूं तो टू पावर ये कितना है, two x, two power minus one by two है तो नीचे जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो इसका मतलब ये हो गया वन बाई रूट टू और ये इधर ही रूट टू, ठीक है। यहाँ तक अब इसको सॉल्व करते हैं तो हम देख सकते हैं यहाँ पर कैंसिल होने के लिए कुछ है तो अगर हम देखें तो ये टू की पावर x है ये और टू की पावर टू एक्स है, तो इसको इधर लेकर आ जाते हैं तो कितना बचेगा, टू की पावर टू एक्स है और ये टू की पावर x है, तो हम देख सकते हैं इसको टू की पावर टू रह जाएगा। या फिर हम यहाँ से अगर देखें अंदर ही अंदर सॉल्व हो रहा है ये टू पावर टू एक्स, ठीक है, और ये है one by two plus one मतलब थ्री बाई टू। इधर हम देखें तो ये कितना है, टू पावर एक्स, ये रूट टू, तो one plus root two into root two two, तो मैं देख सकता हूँ ये थ्री है और ये भी थ्री है, तो ये तो आपस में कैंसिल हो गया, ठीक है। फिर अगर हम देखें तो ये टू पावर टू एक्स, ये अपॉन में टू एक्स आ जाएगा इक्वल्स टू, ये टू चला जाएगा ऊपर और ये रूट टू है इसके नीचे। इस टू को मैं लिख सकता हूँ क्या, root two into root two, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ गया कितना, रूट टू।
ठीक है, यहाँ तक। अब हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो ये ऊपर चला जाएगा तो ये टू की पावर टू एक्स माइनस क्या हो जाएगा x, ठीक है। और ये रूट टू जो है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, टू की पावर वन बाई। तो अब मैं ये देख सकता हूं कि दोनों तरफ बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी आपस में क्या होगी, सेम होगी। तो मैं कह सकता हूं कि टू एक्स माइनस एक्स जो है वो किसके बराबर है आपके वन बाई टू के। तो हमें तो x निकालना है तो x आ गया वन बाई टू, क्योंकि two x minus x x ही होगा। वन बाई टू मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 105। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 106 के बारे में। क्या कह रहा है 106 देखिए, the value of y, y की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो गिवन है आपको 3 की power two x minus y equals to कितना, 3 की पावर x प्लस वाई, ठीक है। तो यहां से हम देख सकते हैं कि ये जो है ये किसके इक्वल है, इसके, और ये भी किसके इक्वल है, इसके, ठीक है। तो या तो ऐसा देख सकते हैं, नहीं तो ये भी चीज देख सकते हैं, ये अगर थ्री एक्स प्लस वाई है तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों तरफ अगर बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी आपस में क्या होगी, सेम ही होगी। तो ये पावर सेम कर लेते हैं, तो two x minus y is equals to x plus y. तो माइनस का उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा तो टू वाई, और x इधर आएगा तो x की वैल्यू आ गई टू वाई। लेकिन हमें y निकालना है तो यहाँ से x और y में रिलेशन आ रहा है, ठीक है। या तो रिलेशन लेकर हम आगे चल सकते हैं, जैसे कि ये रिलेशन ले लिया x बराबर टू वाई है, तो अब हम बात कर लेते हैं केवल और केवल इन दोनों की। ये है थ्री की पावर x प्लस वाई और ये क्या है आपका 27 का स्क्वायर रूट है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, 27 की पावर वन बाई टू। फिर 27 को मैं क्या लिख सकता हूँ, 3 का क्यूब होता है तो ये 3 की पावर थ्री बाई टू, और ये कितना है 3 की पावर x प्लस वाई, और x की वैल्यू कितनी है टू वाई, तो ये 3 की पावर x, x मतलब टू वाई और ये प्लस का y। दोनों तरफ बेस वैल्यू सेम है, बिल्कुल 3 और 3 है, तो पावर भी आपस में क्या होगी, दोनों सेम होगी। तो ये हो गया two y plus y three y, और वो पावर कितना थ्री बाई टू। थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, y की वैल्यू निकालनी थी जो कि आ चुकी है वन बाई टू, मतलब फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 107 उसके बारे में। क्या कह रहा है 107 देखिए, 3 की पावर x बराबर 5 की पावर y बराबर 45 की पावर z, ठीक है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें पूछ रहा है रिलेशन क्या आएगा इनमें।
तो हम इस तरह से देख सकते हैं कि जो 45 है वो होता है 9 इंटू फाइव, बिल्कुल सही है। जो 45 है 9 को मैं लिख सकता हूँ 3 का स्क्वायर इंटू फाइव, बिल्कुल सही है। तो यहाँ से अगर हम वैल्यूज निकालें तो इसको मैं k के इक्वल लिखूं तो ये भी k के इक्वल है, ये भी k के इक्वल है और ये भी k के इक्वल है। तो मैं यहाँ से 3 की वैल्यू देख सकता हूँ जो कि आएगी k की पावर वन बाई एक्स। मैं यहीं से 5 की वैल्यू देख सकता हूँ जो कि आएगी k की पावर वन बाई वाई, क्योंकि इधर पावर में y है तो उधर जाकर इन्वर्स हो जाएगा तो वन अपॉन वाई। और यहीं से मैं 45 की वैल्यू देख सकता हूँ जो कि आएगी k की पावर वन बाई जेड। तो ये सारी वैल्यूज यहाँ पर रख लेते हैं। 45 k की पावर वन बाई जेड, 3 का स्क्वायर, तो 3 की वैल्यू क्या है k की पावर वन बाई एक्स, तो स्क्वायर करूंगा तो k की पावर टू बाई एक्स, और 5 की वैल्यू क्या है k की पावर वन बाई वाई, तो ये k की पावर वन बाई वाई, ये k की पावर वन बाई जेड चल रहा है, ये बेस वैल्यू सेम है तो पावर का सम कर लेंगे, तो ये हो गया two by x plus one by y. दोनों तरफ बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी सेम होगी, तो इसकी पावर कितनी है वन बाई जेड, और ये पावर कितनी है आपके पास, ये है two by x plus one by y. अब रिलेशन देखना है तो देख लेते हैं कहां पर मिल रहा है। ये मिल गया रिलेशन आपका, तीसरा ऑप्शन सही है, वन बाई वाई इधर आ जाएगा तो one by z minus one by y वो इक्वल हो गया टू बाई एक्स के। क्या ऑप्शन है क्या? बिल्कुल है, और वही ऑप्शन हमारा थर्ड ऑप्शन सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपके 108 उसके बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 108 देखिए, दे रखा है 2 की पावर x बराबर 8 की पावर y प्लस वन, ठीक है। तो 8 को मैं 2 का क्यूब लिख सकता हूं और ये y प्लस वन अपनी जगह पर है। मैं देख सकता हूं दोनों तरफ बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी सेम होगी, तो यहां से पता चल गया मुझे कि x is equals to three y plus three, ये एक इक्वेशन हमारे पास आ चुकी, ठीक है। एक और रिलेशन है आगे मेरे पास, 9 की power y is equals to three की पावर x माइनस नाइन, तो 9 को मैं लिख सकता हूं 3 का स्क्वायर और ये 3 की पावर x माइनस नाइन। मैं देख सकता हूं दोनों तरफ बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी आपस में क्या होगी, सेम होगी। तो ये आ गया कितना, two y equals to x minus of nine, ये आ गई सेकेंड इक्वेशन। वैल्यू किसकी पूछी आपको, x प्लस वाई की, तो x और y दोनों निकालने पड़ेंगे, निकाल लेते हैं। X की वैल्यू थ्री वाई प्लस थ्री है, इसमें रख लो, तो इसमें रख लेते हैं two y is equals to x की वैल्यू थ्री वाई प्लस थ्री और ये माइनस का।
तो three minus nine minus six इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा और टू वाई उधर जाएगा तो थ्री वाई में से टू वाई गया तो वाई आ गया सिक्स, तो वाई की वैल्यू तो आ गई हमारे पास सिक्स। एक्स कितना आया वो भी देख लेते हैं, तो ये वाई यहां पर रख लेते हैं सिक्स, तो थ्री इंटू सिक्स कितना एटीन, प्लस थ्री कर लेंगे ट्वेंटी वन, तो एक्स कितना आ गया ट्वेंटी वन, ये आ गया twenty one. Twenty one plus six twenty seven, fourth option हमारा सही होगा क्योंकि एक्स प्लस वाई हमें पूछा है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वन जीरो नाइन उसके बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर वन जीरो नाइन देखिए, what are the values of x and y that satisfy the equation this. ठीक है, चलिए तो टू की पावर zero point seven x है, चलिए डॉट है मतलब मल्टीप्लाई है, ये थ्री की पावर माइनस है, माइनस है तो नीचे लिख लेंगे तो प्लस में हो जाएगी, तो वन अपॉन थ्री की पावर ये one point two five y minus में आ गई, माइनस में थी प्लस में आ गई, इक्वल्स टू एट है, एट को मैं क्या लिख सकता हूँ टू का क्यूब मल्टीप्लाई रूट सिक्स है तो रूट सिक्स को मैं थ्री इंटू टू लिख सकता हूँ और वो भी रूट में ही रहेंगे थ्री और टू भी, और रूट का मतलब पावर अगर घात लगाना चाहूँ तो वन बाई टू होगा, तो टू की पावर वन बाई टू और ये थ्री की power one by two. Twenty seven है उसको मैं थ्री का क्यूब लिख सकता हूँ। चलिए तो ये आपको दिख रहा है टू की power zero point seven x upon three की power one point two five y, तो उधर भी थ्री और टू, ऊपर टू और नीचे थ्री बेस वैल्यू बना लेते हैं, तो ऊपर टू तो दिख रहा है, बेस वैल्यू टू है, टू है, मल्टीप्लाई में है तो पावर का सम कर लो, तो टू की power three plus one by two, तो कितना हो गया, ये हो गया थ्री पॉइंट फाइव अपॉन इस थ्री को नीचे लेकर आ जाते हैं, क्यों, क्योंकि नीचे थ्री की पावर थ्री है और ये थ्री की पावर वन बाई टू है, तो नीचे आएगा तो थ्री की पावर थ्री मल्टीप्लाई थ्री की पावर माइनस वन बाई टू, फिर बेस वैल्यू सेम होगी तो थ्री में से माइनस वन बाई टू करके लिख लेंगे, तो ये लिख लेंगे थ्री में से माइनस वन बाई टू करके थ्री की पावर टू पॉइंट फाइव। ठीक है, अब मैं देख सकता हूं कि ऊपर दोनों जगह बेस वैल्यू सेम है तो दोनों की पावर भी सेम है, तो ये लीजिए 0.7x किसके इक्वल है 3.5 के, तो ये डेसिमल से ये डेसिमल कैंसिल हो गया, 7 से 35 गया 5 टाइम्स, तो x की वैल्यू तो आ गई 5। ठीक है, चलिए फिर यहां पर मैं देख सकता हूं बेस वैल्यू सेम है तो पावर भी सेम होगी, तो ये पावर है आपके पास और ये भी पावर है आपके पास, तो दोनों सेम होगी, तो ये हो गई कितनी 1.25y इक्वल्स टू किसके 2.5 की।
तो ये हटेगा डेसिमल तो नीचे 100 लगेगा, ये डेसिमल हटेगा तो नीचे 10 लगेगा, 10 से 10 कैंसिल होगा। फिर 25 से 125 5 टाइम्स जाएगा, 5 से 10 2 टाइम्स जाएगा, y अपनी जगह पर ही है, 2 उधर जाएगा तो y की वैल्यू 2 आ जाएगी। X आया 5, y आया 2, यही पूछा था जो कि फोर्थ ऑप्शन हमारा बिल्कुल मैच कर रहा है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 110 उसके बारे में। 110 क्या कह रहा है, let r be the result of doubling both the base and the exponent of a power b, b is not equals to 0. If r equal to the product of a power b by x power b, then the value of x is. R जो है वो आपको कह रहा है क्या, किसके प्रोडक्ट के बराबर है, a पावर b और x पावर b। एक तो बात ये कह रहा है, एक ये कह रहा है r be the result of doubling both the base and the exponent of a power b। R किसका रिजल्ट है, जो a पावर b है इसके बेस वैल्यू को भी डबल कर दें और इसका जो एक्सपोनेंट है उसको भी डबल कर दें, मतलब 2a और ये पावर कितना 2b। तो ये वैल्यू किसकी है आपके पास, 2a पावर 2b। क्वेश्चन कह रहा है इसको डबल करने के लिए। तो चलिए अब देख लेते हैं, जैसा कि हमें दिख रहा है ये, तो बात करते हैं इसके बारे में। तो क्या होगा, ये r पावर 2 की पावर 2b है और a की पावर भी कितनी है, 2b है, ठीक है। तो क्या ले सकते हैं इसको हम, 2 की पावर 2 मतलब 4, 2 की पावर 2 4 हो जाएगा, तो ये हो गया 2 की पावर 2 4 और 2 की पावर कितना होगा ये b, ठीक है। तो या तो हम इसको a और b में लिख लें, जैसे कि ये दिख रहा है कि यहाँ पर a b की पावर होगा तो 2 की पावर 2 हो गया और उसकी पावर कितनी चल रहा है b, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं इसको a b की पावर, क्योंकि एट लास्ट 2 और b का मल्टीप्लाई ही करना है तो अभी भी 2 और b का मल्टीप्लाई ही हो रहा है, ठीक है। और ये अगर मैं इसको 2 अंदर ले रहा हूँ और b बाहर रख रहा हूँ, तो अगर 4 को मैं 2 की पावर 2 लिखूं तो अगेन 2b आएगा, बिल्कुल वही चीज है। ये वैल्यू हमें किसके बराबर लेनी है, इसकी, तो ले लेते हैं। तो यहां से मैं देख सकता हूं a power b x power b equals to हो गया आपके पास 4 पावर b और a b की पावर कितनी 2। अब हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, हमें वैल्यू देखनी है यहाँ पर x की। तो x की वैल्यू देखनी है तो x की वैल्यू देख लेते हैं क्या होगी। तो x की ही वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ से हम x की वैल्यू इजीली निकाल सकते हैं जो कि कितनी आ जाएगी। तो देखते हैं हम a b की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ रही है हमारे पास। ये मैं देख सकता हूँ a b वन टाइम है या a b का स्क्वायर है, तो एक बार तो ये कैंसिल हो गया, तो ये क्या बच गया हमारे पास, x की power b is equals to 4 की पावर b और मल्टीप्लीकेशन में आपके a की पावर b, ठीक है। हमें वैल्यू चाहिए किसकी, x की। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सेम आ रहा है, तो इस पर हम सीधा सीधा लिख सकते हैं कि एक्स पावर बी, दोनों पर पावर बी है तो होल पावर लगा लेते हैं, तो फोर ए की होल पावर कितनी, बी। अब हम देख सकते हैं दोनों तरफ पावर सेम है तो बेस वैल्यू भी सेम होगी, तो x का मान ही हमें निकालना था जो कि निकल कर आ रहा है फोर ए, मतलब फोर्थ ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। ये था क्वेश्चन नंबर 110। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रिपल वन के बारे में, क्या कह रहा है देखिएगा। Which of the following is the greatest, कौन कौन से हैं, root two, cube root three, fourth root four और सिक्स्थ रूट सिक्स। क्या करते हैं हम, जो रूट्स हैं उनको सेम करते हैं। कौन कौन से रूट है, square root, cube root, fourth root और सिक्स्थ रूट। तो एक तरह से स्क्वायर रूट मतलब टू, क्यूब रूट मतलब थ्री, फोर्थ रूट मतलब फोर और सिक्स्थ रूट मतलब सिक्स। इनका एलसीएम ले लेते हैं, तो इनका एलसीएम आ जाएगा आपके ट्वेल्व। तो सबका रूट ट्वेल्व कर दो, कर लेते हैं। ये हो गया ट्वेल्व, तो टू तो था ही, ट्वेल्व कब हुआ, जब सिक्स से मल्टीप्लाई किया, तो जिससे मल्टीप्लाई किया अंदर वो पावर लगा दो। इसको भी ट्वेल्व करना है रूट में, क्यूब रूट तो है ही, तो क्यूब का ट्वेल्व कब होगा, जब फोर से मल्टीप्लाई होगा, तो जिससे मल्टीप्लाई किया उसको अंदर पावर लगा दो। फोर्थ रूट था, ट्वेल्व रूट करना है, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो जिससे मल्टीप्लाई किया अंदर पावर लगा दो। सिक्स्थ रूट था, ट्वेल्व रूट कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एलसीएम कितना आ रहा है सभी रूट्स का ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व तो हो गया। सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किया तब रूट ट्वेल्व हुआ, तो जिससे मल्टीप्लाई किया अंदर पावर लगा दो। अब सबके रूट सेम है तो वही वैल्यू बड़ी होगी जो सही में वैल्यू बड़ी है। आपको ग्रेटेस्ट ही पूछा है, ठीक है, तो थ्री के पावर फोर में देख सकता हूँ, ये रिजल्ट देता है एटी वन, फोर का क्यूब हमें पता है सिक्सटी फोर, सिक्स का स्क्वायर हमें पता है थर्टी सिक्स। टू की पावर सिक्स के बारे में बात कर लूँ तो टू की पावर फोर होता है सिक्सटीन, फिर होता है थर्टी टू और फिर होता है सिक्सटी फोर। ग्रेटेस्ट की बात हुई है तो एटी वन मतलब ये वाला बड़ा है, कौन सा, क्यूब रूट ऑफ थ्री, इसका मतलब सेकंड ऑप्शन आपका सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वन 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 के बाद वन वन टू के बारे में। वही चीज है जो अभी की थी, इसमें भी ग्रेटेस्ट ही निकालना है। कौन सा रूट है, स्क्वायर रूट, कौन सा रूट है, सिक्स्थ रूट, कौन सा रूट है, क्यूब रूट, कौन सा रूट है, फोर्थ रूट। तो जो भी रूट्स है उनका एलसीएम ले लो, तो इनका एलसीएम आ जाएगा सिक्स है सबसे बड़ा नंबर, तो सिक्स की टेबल सेकंड टाइम में कितनी, ट्वेल्व, सबसे डिविजिबल हो रही है टू थ्री फोर से, तो एलसीएम आ गया ट्वेल्व। तो सबका ट्वेल्व रूट बना लो। तो क्यूब रूट है तो ट्वेल्व रूट कब बनेगा ये, जब सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तब टू का ट्वेल्व बनेगा, तो जिससे मल्टीप्लाई हुआ है अंदर पावर लगा लो। सिक्स्थ रूट है, ट्वेल्व रूट कब बनेगा, जब टू से मल्टीप्लाई होगा, तो जिससे मल्टीप्लाई हुआ है अंदर पावर लगा लो। क्यूब रूट है, ट्वेल्थ रूट कब बनेगा, जब फोर से मल्टीप्लाई होगा, तो जिससे मल्टीप्लाई हुआ है अंदर पावर लगा लो।
फोर्थ रूट है, क्यूब रूट कब बनेगा, सॉरी ट्वेल्थ रूट कब बनेगा, ट्वेल्थ रूट क्यों बना रहे हैं, क्योंकि सभी रूट्स का एलसीएम ट्वेल्व आया और सबके रूट हम सेम कर रहे हैं। तो फोर का ट्वेल्व कब होगा, जब थ्री से मल्टीप्लाई होगा, तो जिससे मल्टीप्लाई हुआ है उस वो अंदर पावर लगा लो। अब जो नंबर सही में बड़ा है वो ही बड़ा है। टू की पावर सिक्स हमने अभी अभी देखा सिक्सटी फोर होगा, क्योंकि टू की पावर फोर क्या होता है सिक्सटीन, फिर थर्टी टू, और फिर हम देखते हैं क्या आपके सिक्सटी फोर। थ्री का स्क्वायर तो नाइन होगा, फोर की पावर फोर देखें तो सोलह का स्क्वायर करना है हमें एक तरह से, जो कि कितना टू फिफ्टी सिक्स, और फाइव का क्यूब हमें पता है वन ट्वेंटी फाइव। तो आप सही में देख लीजिए नंबर बड़ा कौन सा है टू फिफ्टी सिक्स, तो इसका मतलब आंसर होगा हमारा ये जो है क्यूब रूट ऑफ फोर्थ, मतलब सेकंड ऑप्शन सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वन वन फोर, क्वेश्चन नंबर one one four के बारे में हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital tyari.